स्टूडेंट्स, हमारे पास प्रॉब्लम है जी इक्वेशन ऑफ Straight Line, यानी एक Straight Line की इक्वेशन कैसे मालूम की जा सकती है। क्वेश्चन है find an equation of the horizontal line through seven minus nine, और उसके बाद है the line bisecting first and third quadrant. ठीक है, अब इसका मतलब है सबसे पहले मैं यहाँ पे जो है वो ग्राफ ड्रॉ करता हूँ। ग्राफ से हमें काफ़ी हद तक हेल्प हो जाती है कि हमने करना कैसे है, क्वेश्चन समझ आ जाता है। ठीक है, अब हम जानते हैं कि हमारे पास एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। ठीक है, अब जो एक इक्वेशन हमने पढ़ रखी है वो क्या है, वो हमारे पास इक्वेशन क्या है, पॉइंट स्लोप फॉर्म। वो क्या थी, y minus y one is equal to m into x minus x one. ठीक है, x minus x one, एक तो ये थी। ठीक है, या स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म की बात कर लें, चलें slope intercept form y is equal to, चलें y is equal to m x plus c। ठीक है, एक तो ये है, और उसके बाद है सेकंड, देखते हैं equation the line bisecting first and third quadrant. चले पहले ए पार्ट की हम बात कर लेते हैं। ठीक है, अब देखिए find an equation of the horizontal line through seven minus nine. पहले सेवन माइनस नाइन को प्लॉट करते हैं, तो x positive seven, one two three four five six seven, और y, अब ऑब्वियसली अगर इधर x है तो इधर माइनस एक्स और इधर माइनस वाई, तो यहाँ से सेवन से one two three four five six seven eight nine, चलें यहाँ पे एट और यहाँ पे नाइन, तो हमें पैरेलल लाइन यानी इससे पैरेलल यानी हॉरिजॉन्टल लाइन, ये देखें, ये हमें इस लाइन की इक्वेशन हमने मालूम करनी है, इस लाइन की इक्वेशन हमने मालूम करनी है। अब एक बात तो हम जानते हैं, एक बात हम जानते हैं, वो बात क्या है कि इस लाइन की जो स्लोप होगी वो जीरो, because जो line parallel to x axis है, जो हॉरिजॉन्टल लाइन होती है उसकी स्लोप क्या होती है, जीरो होती है। ठीक है, तो इसका मतलब है इसकी स्लोप क्या है, जीरो। एक बात तो क्लियर होगी। ठीक है, क्योंकि x में जो भी चेंज आ रहा है उसकी वजह से y में कोई चेंज नहीं आ रहा है, इसलिए स्लोप जीरो। अब इस इक्वेशन को यूज करें तो y is equal to, पहले पॉइंट देख लें, y यानी इसमें ये x है ये y है, पहले इंटरसेप्ट फाइंड आउट करते हैं। इंटरसेप्ट का मतलब है y intercept का मतलब है ओरिजिन से ये लाइन की y axis पे किस पॉइंट पे टच करती है। ठीक है, तो इसके लिए हम m y कितना रखेंगे, y है minus nine is equal to m zero into x कितना है सेवन और प्लस सी। इसका मतलब c जो है यहाँ पे कितना आ रहा है, c is equal to आ रहा है माइनस नाइन के। तो ये इक्वेशन क्या हो जाएगी, y is equal to m x plus c, मतलब क्या हुआ, y is equal to m zero है तो ये पूरी टर्म जीरो और c कितना है माइनस नाइन, तो y is equal to minus nine. ठीक है, तो इसकी इक्वेशन क्या है, y is equal to minus nine, ये फर्स्ट की इक्वेशन है। सेकंड पार्ट पे आ जाएं, सेकंड पार्ट पे आ जाते हैं, तो उसकी अगर हम बात करें तो वो है जी the line bisecting first and third quadrant, यानी एक ऐसी इक्वेशन की ऐसी ऐसी इक्वेशन का ग्राफ ड्रॉ करना जिसमें the line bisecting first and third quadrant. अब ये फर्स्ट और थर्ड क्वाड्रेंट को जो लाइन बाइसेक्ट करती है, ठीक है, उसकी स्लोप कितनी होती है, हम ये बात पढ़ के आ चुके हैं वन। किस तरह से, क्योंकि हमें पता है एक यूनिट चेंज इन एक्स जो है एक यूनिट चेंज इन वाई लेके आएगी, तो मीन कि जितना वाई में चेंज आएगा उतना एक्स में चेंज आएगा। तो अब ये क्या होती है, राइज ओवर रन, स्लोप क्या होती है, राइज ओवर रन, तो जितना राइज हो उतना ही रन हो, ठीक है, तो स्लोप कितनी होती है वन, स्लोप कितनी हो जाएगी वन। इसका मतलब है एम जो है वो कितनी है, वन है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात कि कहाँ से पास करिए, ओरिजिन से पास करिए, तो मीन सी इसमें कितना होगा, जीरो। अगर इसमें सी जीरो है तो y is equal to m x plus c, y is equal to m x plus c। इसमें से इक्वेशन फाइंड आउट करना बहुत आसान है, क्या आ जाएगी y is equal to m कितना है वन और वन इंटू एक्स प्लस सी, और c ज़ीरो है, तो इसका मतलब y is equal to x। This implies that कि इक्वेशन क्या हो जाएगी y is equal to, यानी इसका मतलब क्या है, इक्वेशन होगी y is equal to x। चूंकि देखिए जितना y है उतना नेगेटिव में ले लें, अगर x नेगेटिव वन है y नेगेटिव वन है, अगर x नेगेटिव टू है y नेगेटिव टू है, अगर x नेगेटिव थ्री है y नेगेटिव थ्री है, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे देख लें x प्लस वन है y प्लस वन है, x प्लस टू है y प्लस टू है, x प्लस थ्री है y प्लस थ्री है, x प्लस फोर है y प्लस फोर है। तो ये बात समझ आ जाती है कि y is equal to x जो है वो एक ऐसी लाइन जो कि फर्स्ट और थर्ड क्वाड्रेंट को बाइसेक्ट करती है, उसको बड़े आराम, बड़े इजीली जो है वो तमाम वैल्यूज को जो है जस्टिफाई करती है।